तो आज बात करेंगे हम Geometry of Molecule के बारे में। Valence shell electron pair repulsion ने हमें बताया कि Molecule की Geometry क्या होती है। हाइब्रिडाइजेशन एक अलग चीज़ होती है और Geometry एक अलग चीज़ होती है। तो कैसे हम हाइब्रिडाइजेशन को यूज़ करके Geometry को निकालते हैं, आइए इस लेक्चर में सीखेंगे। हमने बी एफ थ्री में देखा था कि यहाँ पर जो नंबर ऑफ सिग्मा बॉन्ड्स हमें मिले हैं वो है तीन। तो यहाँ पर तीन सिग्मा बॉन्ड से हमें पता चल गया कि इसका हाइब्रिडाइजेशन होता है एस पी टू। तो एस पी टू हाइब्रिडाइजेशन है, यहाँ पर हम इसके शेप जिसे हम Geometry या स्ट्रक्चर बोलते हैं उसे देखने जा रहे हैं। तो यहाँ पर एस पी टू बताता है ट्राइगोनल प्लेनर के बारे में, ट्राइगोनल प्लेनर के बारे में। तो यहाँ पर हमने देखा कि बी एफ थ्री के बी जो शेप और Geometry या आप उसको हाइब्रिडाइजेशन बोलिए वो एक ही है, प्लेनर है। तो यहाँ पर हम फाइनल कंक्लूजन अपना लिखते हैं, हाइब्रिडाइजेशन यहाँ हमें मिला है प्लेनर और साथ ही इसका जो शेप हमें मिला है वो भी है प्लेनर। तो ये सबसे इजी और आसान Molecule है जिसके बारे में हमने डिस्कस किया। यहाँ पर जो बॉन्ड एंगल हमें मिला है वो है वन ट्वेंटी डिग्री। यहाँ पे जो बॉन्ड एंगल मिला है वन ट्वेंटी डिग्री। नेक्स्ट प्रॉब्लम देखेंगे एस ओ टू, ये भी एस पी टू हाइब्रिडाइजेशन होता है। यहाँ पर होता है एक lone pair और ऑक्सीजन के साथ बनता है डबल बॉन्ड। यहाँ पर एस पी टू है, lone pair की बात करें तो यहाँ पे lone pair हमारे लिए वन है, सिग्मा बॉन्ड यहाँ पर टू है, तो two plus one is equal to three. यहाँ पर जो हाइब्रिडाइजेशन है, अगर आपसे कोई पूछे तो आपको बताना है हाइब्रिडाइजेशन प्लेनर, ट्राइगोनल प्लेनर, हम यहाँ पे प्लेनर लिख देते हैं। लेकिन अगर कोई आपसे शेप पूछे तो आपको बताना है बेंट। इसका रीजन ये है कि हम lone pair को शेप में कंसिडर नहीं करते हैं, हम lone pair को शेप में कंसिडर नहीं करते हैं, हम lone pair को शेप में कंसिडर नहीं करते हैं। तो अगर आप इसे देखो तो आप समझ सकते हो कि ये बेंट स्ट्रक्चर है, एस पी टू हाइब्रिडाइजेशन और शेप है बेंट। यहाँ पर हम फाइनल कंक्लूजन करते हैं कि अगर हाइब्रिडाइजेशन प्लेनर है या आप उसे ट्राइगोनल प्लेनर भी बोलते हो, तो शेप प्लेनर एंड बेंट मिला है हमें, और साथ में बॉन्ड एंगल एक सौ बीस डिग्री और हंड्रेड नाइनटीन पॉइंट फाइव, एक सौ बीस डिग्री बी एफ थ्री के केस में मिला है और ऐसे टू के केस में हमें एक सौ उन्नीस बॉन्ड एंगल मिलता है। Lone pair के कारण बॉन्ड एंगल डिक्रीज हुआ है, lone pair के कारण बॉन्ड एंगल डिक्रीज हुआ है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट नोट है कि अगर lone pair आपके Molecule में इंक्रीज होता है तो बॉन्ड एंगल डिक्रीज होता है। नेक्स्ट प्रॉब्लम देखते हैं, सी एच फोर हम सब जानते हैं ये एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन है जिसे हम बोलते हैं टेट्राहेड्रल, हम इसे बोलते हैं टेट्राहेड्रल। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि इसका जो शेप आता है वो टेट्राहेड्रल शेप का आता है। यहाँ पर हाइब्रिडाइजेशन में आप, यहाँ पर हाइब्रिडाइजेशन में आप टेट्राहेड्रल लिखेंगे और यहाँ इसका शेप भी हम टेट्राहेड्रल लिखेंगे, इसका शेप भी हम टेट्राहेड्रल लिखेंगे। तो इसका स्ट्रक्चर हम बना देते हैं और ये स्ट्रक्चर, ये शेप आपको याद होनी चाहिए। यहाँ पर जो बॉन्ड एंगल आता है वो 109 के पास होता है, 109.5 होता है। अमोनिया की बात कर ले, अमोनिया में वन lone pair होता है और तीन सिग्मा बॉन्ड होता है। हाइब्रिडाइजेशन होगा हमारा sp3। इसको सेम हम वैसे ही टेट्राहेड्रल की तरह लिखने की कोशिश करेंगे और यहाँ पे lone pair लिखेंगे। यहाँ पर अगर आपसे कोई हाइब्रिडाइजेशन की बात पूछे तो आपको बोलना है कि इसका हाइब्रिडाइजेशन होता है टेट्राहेड्रल, लेकिन इसका जो शेप होता है वो होता है ट्राइगोनल पिरामिडल, ट्राइगोनल पिरामिडल। तो ये चीज हमें क्लियर है। नेक्स्ट प्रॉब्लम देखेंगे वाटर का। ये भी हाइब्रिडाइजेशन sp3 है, बट यहाँ पे two lone pairs and two sigma bond है, टू सिग्मा बॉन्ड है। यहाँ पर कैसे लिखेंगे कि ऑक्सीजन के ऊपर दो lone pair और हाइड्रोजन। यहाँ पे हमने क्या देखा कि इसका हाइब्रिडाइजेशन, इसका हाइब्रिडाइजेशन टेट्राहेड्रल कहलाएगा, इसका हाइब्रिडाइजेशन टेट्राहेड्रल कहलाएगा, लेकिन इसका शेप SO2 की तरह ही बेंट या वी शेप्ड कहलाएगा। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है कि शेप और हाइब्रिडाइजेशन बहुत दोनों अलग चीज़ें हैं। शेप में हम lone pair कंसिडर नहीं करते। अगर आपने इसका lone pair हटा दिया तो आप देख सकते हो ये वी शेप्ड या बेंट दिखता है। नेक्स्ट प्रॉब्लम देखेंगे हम। यहाँ पर टेट्राहेड्रल में हम Geometry की बात कर लेते तो टेट्राहेड्रल और हमें एक मिला है trigonal pyramidal, trigonal pyramidal ammonia के केस में और बेंट वाटर के केस में, CH4, NH3 and water. यहाँ पे CH4 109 के पास होता है, अमोनिया 107 और वाटर का 104। इट मीन्स कि अगर lone pair इंक्रीज होता है, इट मीन्स कि lone pair इंक्रीज होता है तो बॉन्ड एंगल डिक्रीज होता है। अगर lone pair इंक्रीज होगा तो बॉन्ड एंगल आपका डिक्रीज होगा। बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल था। PCl5 की बात कर ली, ये sp3d हाइब्रिडाइजेशन होता है, इसमें मिलते हैं फाइव सिग्मा बॉन्ड। आप इसको चेक करिएगा। अब हम इसकी शेप की बात कर लें तो sp3d हाइब्रिडाइजेशन को हम TBP बोलते हैं, हम बोलते हैं TBP। तो यहाँ पर हमने लिखा ऐसे, यहाँ पे सभी जगह हमने लिख दिया क्लोरीन। अब देखिए यहाँ पर अगर आपसे कोई पूछे कि हाइब्रिडाइजेशन क्या है तो आपको बोलना है इसका हाइब्रिडाइजेशन है ट्राइगोनल, ट्राइगोनल बाईपिरामिडल, बाईपिरामिडल, जिसे हम शॉर्ट फॉर्म में टीबीपी बोलते हैं, और शेप भी इसका टीबीपी है, शेप भी इसका टीबीपी कहलाता है। लेकिन अगर हम एक दूसरा प्रॉब्लम लें जहां पर सी एल एफ थ्री को देखते हैं, सी एल एफ थ्री भी S P three D hybridization होता है। lone pair की बात कर लेते हैं, lone pair अगर आप यहाँ पे कैलकुलेट करोगे तो टू lone pair है, सिग्मा बॉन्ड यहाँ पे तीन आएगा। तो यहाँ पे जो आपका दो lone pair है वो कहाँ जाएगा, वो जाएगा आपके इक्विटोरियल पोजीशन में। मैं आपको यहाँ पे एक और चीज़ बताना चाहती हूँ कि अगर हमने यहाँ पे पी सी एल फाइव का स्ट्रक्चर ड्रॉ किया, पी सी एल फाइव का स्ट्रक्चर ड्रॉ किया, तो आप देखते हो कि यहाँ पे जो दो ये बॉन्ड्स हैं, ये बॉन्ड कहलाते हैं एक्सियल, ये बॉन्ड कहलाते हैं एक्सियल, और ये जो बॉन्ड्स हैं ये कहलाते हैं इक्विटोरियल, ये कहलाते हैं इक्विटोरियल। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है एक्सियल बॉन्ड और इक्विटोरियल के बारे में। तो यहाँ पे हमने देखा कि क्लोरीन को हम सेंटर में लिखेंगे, फ्लोरीन को हम ऐसे लिखेंगे, दोनों एक्सियल पोजीशन पे तीन फ्लोरीन, और जो दो lone pair बचेंगे उन्हें हमें लिखना है इक्विटोरियल बॉन्ड्स पे, उन्हें हमें लिखना है इक्विटोरियल बॉन्ड पे। तो यहाँ पे जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है, मैं मेंशन करना चाहती हूँ कि नोट यहाँ पे आप डाल लीजिए कि टीबीपी के केस में, टीबीपी के केस में जो lone pair है, जो lone pair है वो हमेशा इक्विटोरियल पोजीशन पे होगा, वो हमेशा इक्विटोरियल पोजीशन पर होगा, क्योंकि वो वहां पर स्टेबल होता है, वो वहां पर स्टेबल होता है। तो यहाँ पर जो हमें स्ट्रक्चर मिल रहा है, अगर हम उसके lone pair को हटा दें तो हमें कुछ ऐसा शेप मिल रहा है। तो इसका हाइब्रिडाइजेशन, इसका हाइब्रिडाइजेशन आपका होगा टीबीपी, लेकिन अगर इसकी शेप की बात करें तो ये होगा टी शेप्ड, ये होगा टी शेप्ड। यहाँ पर इंपॉर्टेंट पॉइंट नोट कि इक्विटोरियल टीबीपी के केस में lone pair हमेशा इक्विटोरियल पोजीशन पर जाएगा, इक्विटोरियल पोजीशन पर जाएगा। तो ये चीज हमें समझ में आ गई। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
यहाँ पर हम एक नया प्रॉब्लम देख रहे हैं एस एफ फोर का केस। यहाँ पर भी हम देखेंगे कि ये भी होता है S P three D hybridization, और यहाँ पे मिलता है हमें, यहाँ पे भी हमें मिलता है एस एफ फोर के केस में one lone pair, one lone pair होता है और चार सिग्मा बॉन्ड होते हैं। तो यहाँ पे इसको कैसे लिखेंगे, यहाँ पे हम सल्फर को बीच में एक lone pair को इक्विटोरियल पोजीशन पे और फ्लोरीन को इस तरह लिख देंगे। तो अगर आप यहाँ पर शेप की बात करो, lone pair को हटा दिया जाए, lone pair को हटा दिया जाए तो आप देखोगे कि यहाँ पर जो हमें lone pair हटाने के बाद जो स्ट्रक्चर मिल रहा है वो कुछ इस तरह का है, वो कुछ इस तरह का है, वो कुछ इस तरह का है। तो यहाँ पे हम मेंशन कर दें कि हाइब्रिडाइजेशन इसका एस पी थ्री डी होगा, हाइब्रिडाइजेशन इसका एस पी थ्री डी होगा, लेकिन इसका शेप बच्चों इसे बोलते हैं सी शॉ। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है वन lone pair के साथ। इंपॉर्टेंट क्या था कि एस पी थ्री डी में यहाँ पे हमने क्या देखा, एस पी थ्री डी जिसे हम टी बी पी कहते हैं, ट्राइगोनल बाइपिरामिडल टी बी पी के केस में जो lone pair है, जो lone pair है वो कहाँ जाएगा, इक्विटोरियल पोजीशन पे। ये चीज़ आपको याद होनी चाहिए, इक्विटोरियल पोजीशन पे। यहाँ पर आप इसे भरिए और हमारे कमेंट सेक्शन में इसके आंसर को डालिएगा। तो यहाँ पे हम देख लेते हैं टी बी पी, यहाँ पर हमने एक टी शेप देखा और हमने देखा सी शॉ। एग्जाम्पल्स आपके पास हैं, टीबीपी का पी सी एल फाइव एग्जाम्पल है, सी एल एफ थ्री एग्जाम्पल है एंड आपका सी शॉ का एग्जाम्पल है एस एफ फोर। तो ये बहुत अच्छे एग्जाम्पल्स हैं जो आपको याद भी होने चाहिए और इसके बारे में आपको अच्छे से पता होना चाहिए। तो यहाँ पे ये चीज़ें हमने सीख ली। एस एफ सिक्स के केस देखें, मैं आपको बता देती हूँ, S P three D two octahedral, octahedral ये केस होता है। यहाँ पर आपको छः सिग्मा बॉन्ड्स मिलेंगे, छः सिग्मा बॉन्ड्स मिलेंगे। इसको छः सिग्मा बॉन्ड मैं लिख देती हूँ यहाँ पे अच्छे से, छः सिग्मा बॉन्ड्स मिलेंगे, सिक्स सिग्मा बॉन्ड्स। तो यहाँ पे जो ऑक्टाहेड्रल होता है वो होता है हमारा कुछ ऐसा। तो यहाँ पे हमने लिख लिया सारे ऑक्टाहेड्रल। तो इसका शेप और हाइब्रिडाइजेशन दोनों ही ऑक्टाहेड्रल होगा। इसका हाइब्रिडाइजेशन और हाइब्रिडाइजेशन भी इसका ऑक्टाहेड्रल और इसकी शेप भी ऑक्टाहेड्रल होती है। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक। नेक्स्ट बी आर एफ फाइव की बात कर ले, मैं आपको यहाँ पे बताना चाहती हूँ कि यहाँ पे वन lone pair हमें मिलेगा, वन lone pair मिलेगा और फाइव सिग्मा बॉन्ड्स मिलेंगे, फाइव सिग्मा बॉन्ड्स मिलेंगे। टोटल सॉल्व करेंगे six S P three D two hybridization. यहाँ पर, यहाँ पर जो ब्रोमीन सेंटर में फ्लोरीन यहां पर आपको जो lone pair है, आपका जो lone pair है वो हमेशा, यहां पर मैं लिख देती हूं, यहां पर जो आपका lone pair का जो पोजीशन है वो हमेशा एक्सियल होता है। ऑक्टाहेड्रल में lone pair का पोजीशन ऑक्टाहेड्रल होता है, सॉरी एक्सियल होता है, एक्सियल होता है, lone pair का पोजीशन एक्सियल होता है। तो यहाँ पर अगर हम इसका lone pair को हटा दे, अगर हम इसके lone pair को हटा दे तो हम क्या देखते हैं, ये बनाता है एक न्यू शेप जिसे हम बोलेंगे, अगर आप इसके lone pair को हटा दे तो आप देख सकते हो यहाँ पे इसके शेप को हम बोलेंगे square pyramidal, square pyramidal, square pyramidal. इसका हाइब्रिडाइजेशन बच्चों, इसका हाइब्रिडाइजेशन ऑक्टाहेड्रल है, लेकिन इसका शेप कहलाएगा स्क्वायर पिरामिडल, पिरामिडल। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बहुत जेई में इंपॉर्टेंट है कि ऑक्टाहेड्रल में अगर वन lone pair है, यहाँ पे हमने क्या देखा, one lone pair. Next problem देखेंगे कि कैसे सॉल्व किया जा सकता है। XeF4 का केस देखते हैं। यहाँ पर मैं आपको बता दूं, यहाँ भी हमें टू lone pairs मिलेंगे, टू lone pairs मिलेंगे, फोर सिग्मा बॉन्ड मिलेंगे, टोटल नंबर सिक्स आएगा, फोर सिग्मा बॉन्ड्स मिलेंगे, S P three D two hybridization होगा। तो इसको कैसे सॉल्व करेंगे देखिए, यहाँ पे जिनॉन को लिखा फ्लोरीन यहाँ पर, और हमें पता है जिनॉन का वैलेंस इलेक्ट्रॉन एट होता है, तो चार यूज हो गया, बा-, बाकी बचे दो हमें एक्सियल में लगाने हैं बाकी। तो ऑक्टाहेड्रल की केस में lone pair हमेशा एक्सियल पे जाएगा, lone pair हमेशा एक्सियल पे जाएगा। यहाँ पे इसके स्ट्रक्चर को डिस्कस करते हैं तो इसका जो स्ट्रक्चर आएगा, अगर हम इसके lone pair को हटा दें, अगर हम इसके lone pair को हटा दें तो ये हमें स्क्वायर प्लेनर दिखता है, ये हमें स्क्वायर प्लेनर दिखता है। तो हाइब्रिडाइजेशन, यहाँ पर इसका जो हाइब्रिडाइजेशन है वो ऑक्टाहेड्रल है, ऑक्टाहेड्रल है, लेकिन इसका जो शेप है वो होगा स्क्वायर प्लेनर, वो होगा स्क्वायर प्लेनर। हाइब्रिडाइजेशन और शेप की बात करते हैं, अगर ऑक्टाहेड्रल के हमने तीन केसेस देखे हैं, शेप की बात करें तो एक ऑक्टाहेड्रल था जो हमें एस एफ सिक्स ने दिया, और हमें एक मिला square pyramidal, square pyramidal, और एक मिला हमें स्क्वायर प्लेनर, स्क्वायर प्लेनर। यहाँ पर हमने देखा बी आर एफ थ्री का केस, यहाँ पे हमने देखा बी आर एफ थ्री का case, B R F five, B R F five का केस, सॉरी बच्चों, बी आर एफ फाइव का केस। यहाँ पे हम इसे लिख देते हैं बी आर एफ फाइव का केस, और यहाँ पे हमने देखा एक्जी एफ फोर का केस। तो यहाँ पे हमने क्या देखा कि यहाँ पे वन lone pair था, यहाँ पे वन lone pair था, यहाँ पे टू lone pairs थे। बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, ये आपको पता होनी चाहिए। आगे के नेक्स्ट लेक्चर में हम और बहुत सारे न्यू टॉपिक के साथ आएंगे। आपको इसके नोट्स आपको डिस्क्रिप्शन लिंक में मिलेगा, तो आप वहां से उसे डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं और अच्छे से समझ सकते हैं। तब तक के लिए थैंक यू सो मच।